इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरेनेट से लिगई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। यह मस्तिश्क में विद्यूत संकेतों को धीमा करके काम करता है जो दौरे का कारण बनता है, यानि की फिट बैठता है। इस दवा का उपयोग विभिन प्रकार के दौरे मायो क्लोनिक, आन्शिक शुरुवात और प्राथमिक सामा नेकर टॉनिक क्लोनिक यानि की या ग्रैन माल को नियंत्रत करने के लिए किया जा सकता है। यह भ्रम, बेकाबू, मरोर्ते आंदोलनों, जागरुकता की हानी और भाय या चिंता जैसे लक्षनों को कम करने में भी मदद कर सकता है। दवा आपको कुछ ऐसी गतिविधियों को करने की अनुमती दे सकती है जिन्हें करने के लिए आपको अनिता मना किया जाता है या डर लगता है, यानि की जैसे तैराकी और ड्राइविंग। इस दवा को काम करने में कुछ सब्ताह लग सकते हैं क्योंकि खुराक को धीरे धीरे बढ़ाना पड़ता है और इस दोरान आपको दोरे पड़ सकते हैं। आपको इसे लेना जारी रखना चाहिए। भले ही आप अच्छा महसूस कर रहे हों और आपको कोई दोरा न पड़ रहा हो। गुम खुराक से दोरे पड़ सकते हैं। जब तक आपका डॉक्टर आपको सलाह न दे तब तक इस दवा का उपयोग बंद न करें। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं। लेविग्रेस 250 टैबलेट भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। लेविग्रेस 250 टैबलेट एक मिर्गी रोधी दवा है। यह तंत्रिका कोशिकाओं की सत्हों पर विशिष्ट साइटों, यानि की SV2A से जुरकर काम करता है। यह मस्तिश्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य गतिविधी को दबा देता है और विद्यूत संकेतों के प्रसार को रोकता है जो दौरे का कारण बनते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।